स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से। उखीमठ में मध्यमहेश्वर मंदिर उत्तराखंड के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? A Rudraprayag, B Pauri Garhwal, C Haridwar, D Tehri Garhwal. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए रुद्रप्रयाग। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। उखीमठ में मध्यमहेश्वर मंदिर उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। मध्यमहेश्वर या मदमहेश्वर उत्तराखंड के गढ़वाल हिमालय के एक गांव गौंडर में शिव को समर्पित एक हिंदू मंदिर है। यह पंचकेदार तीर्थ यात्रा सर्किट का हिस्सा है, जिसमें गढ़वाल क्षेत्र के पांच शिव मंदिर शामिल हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न से। भागीरथी और अलकनंदा गढ़वाल में कहाँ पर मिलती है तथा उसके बाद गंगा के नाम से जानी जाती है? A Vishnuprayag, B Karnaprayag, C Rudraprayag, D Devprayag. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी देवप्रयाग। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भागीरथी और अलकनंदा गढ़वाल के देवप्रयाग में मिलती है तथा उसके बाद गंगा के नाम से जानी जाती है। यह उत्तराखंड की एक अस्थिर हिमालयी नदी और गंगा की दो मुख्य धाराओं में से एक है। भागीरथी नदी का उद्गम तीन हजार आठ सौ बानवे मीटर की ऊंचाई पर गौमुख नामक स्थान पर गंगोत्री ग्लेशियर के तल से होता है तथा 350 किलोमीटर विस्तृत गंगा डेल्टा में फैलकर अंततः बंगाल की खाड़ी में गिरती है। अगला प्रश्न है, बाबा सिद्धनाथ मंदिर बिहार के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? A Buxar, B Gopalganj, C Jehanabad, D Lakhisarai. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी जहानाबाद। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। बाबा सिद्धनाथ मंदिर बिहार के जहानाबाद जिले में स्थित है। बाबा सिद्धनाथ इसे बाबा सिद्धेश्वर नाथ मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। यह बनवार की पहाड़ी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, Omkareshwar floating solar project Madhya Pradesh के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? A Balaghat, B Khandwa, C Dewas, D Hoshangabad. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी खंडवा। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Omkareshwar floating solar project Madhya Pradesh के खंडवा जिले में ओंकारेश्वर फ्लोटिंग सोलर पार्क में स्थित है। इस परियोजना का उद्देश्य कार्बन उत्सर्जन में दो दशमलव तीन लाख टन सी ओ टू की उल्लेखनीय कमी लाना है, जो वर्ष दो हज़ार सत्तर तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन प्राप्त करने के भारत के लक्ष्य का समर्थन करता है। यह जल वाष्पीकरण को कम करके जल संरक्षण में भी सहायता करेगा। अगला प्रश्न है, Hiran, Tendori और Barna निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदियां हैं? A Mahanadi, B Godavari, C Narmada, D Kaveri. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी नर्मदा। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। दाईं ओर से नर्मदा नदी की प्रमुख सहायक नदियां Hiran, तेंदोरी, बरना, कोलार, मान, उरी, हथनी और ओरसांग है।
नर्मदा नदी, जिसे रीवा के नाम से भी जाना जाता है, उत्तर और दक्षिण भारत के बीच एक पारंपरिक सीमा के रूप में कार्य करती है। यह मैकाल पर्वत की अमरकंटक चोटी से अपने उद्गम स्थल से 1312 किलोमीटर पश्चिम में है। यह खंभात की खाड़ी में बहती है। यह महाराष्ट्र और गुजरात राज्यों के कुछ क्षेत्रों के अलावा मध्य प्रदेश के एक बड़े क्षेत्र में बहती है। यह प्रायद्वीपीय क्षेत्र की पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है, जो उत्तर में विंध्य पर्वतमाला और दक्षिण में सतपुड़ा पर्वतमाला के बीच एक दरार घाटी से होकर बहती है। अगला प्रश्न है, राजस्थान के फर्स्ट एविएशन एकेडमी का उद्घाटन निम्नलिखित में से किस जिले में किया गया? A Ajmer, B Bharatpur, C Hanumangarh, D Jhunjhunu. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए अजमेर। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। राजस्थान के अजमेर जिले में राजस्थान की फर्स्ट एविएशन एकेडमी का उद्घाटन किया गया। राजस्थान के मुख्यमंत्री ने अजमेर जिले के किशनगढ़ हवाई अड्डे पर राज्य की पहली उड़ान प्रशिक्षण अकादमी का उद्घाटन किया। नई अकादमी किशनगढ़ में आर्थिक गतिविधियों के विकास में सहायता करेगी, जो कि संगमरमर और ग्रेनाइट उद्योग के कारण एक प्रमुख व्यापारिक केंद्र के रूप में उभरा है। राज्य में हवाई संपर्क में वृद्धि से पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। केंद्र ने देश में 21 ग्रीनफील्ड हवाई अड्डों को मंजूरी दी थी और हवाई यात्रियों की संख्या बढ़ाने तथा कम सेवा वाले हवाई मार्गों को उन्नत करके क्षेत्रीय संपर्क को बढ़ावा देने के लिए कदम उठाए गए थे। केंद्र की उड़ान योजना से एक दशमलव चार एक करोड़ से अधिक घरेलू यात्री लाभान्वित हुए। अगला प्रश्न है, उड़ान यानी उड़े देश का आम नागरिक योजना कब शुरू की गई? ए वर्ष 2011, बी वर्ष 2016, सी वर्ष 2019, डी वर्ष 2021। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी वर्ष 2016। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। उड़ान यानी उड़े देश का आम नागरिक योजना वर्ष 2016 में शुरू की गई थी। यह राष्ट्रीय नागरिक विमानन नीति 2016 का एक हिस्सा है। यह योजना 10 वर्ष की अवधि के लिए लागू है। अगला प्रश्न है, पंचायत अनुसूचित क्षेत्रों का विस्तार अधिनियम कब अधिनियमित किया गया? ए वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे, बी वर्ष उन्नीस सौ छियानवे, सी वर्ष 2000, डी वर्ष 2004। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी वर्ष उन्नीस सौ छियानवे। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। पंचायत अनुसूचित क्षेत्रों तक विस्तार अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में अधिनियमित किया गया। संविधान के भाग चार में अनुच्छेद दो सौ तिरालीस से दो सौ तिरालीस जेड टी शामिल है, जिसमें नगर पालिकाओं और सहकारी समितियों से संबंधित प्रावधान है। अधिनियम के तहत अनुसूचित क्षेत्र वे हैं जो अनुच्छेद 244 की धारा एक में संदर्भित हैं, जिसमें कहा गया है कि पांचवी अनुसूची के प्रावधान असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के अलावा अन्य राज्यों के अनुसूचित क्षेत्रों एवं अनुसूचित जनजातियों पर लागू होंगे।
पांचवी अनुसूची में इन क्षेत्रों के लिए अनेक विशेष प्रावधान किए गए हैं। अगला प्रश्न है, ठेकेदार सक्षम युवा योजना निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? A Bihar, B Haryana, C Uttar Pradesh, D Rajasthan. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी हरियाणा। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। ठेकेदार सक्षम युवा योजना हरियाणा राज्य से संबंधित है। इस योजना के तहत सरकार दस हजार इंजीनियरिंग डिप्लोमा और डिग्री धारकों को तीन महीने के लिए कौशल प्रशिक्षण प्रदान करेगी ताकि वे आत्मनिर्भर बन सके। सरकार इन युवाओं को एक वर्ष के लिए तीन लाख रुपए का ब्याज मुक्त ऋण भी प्रदान करेगी। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? ए पंद्रह जुलाई, बी बारह अगस्त, सी तीन सितंबर, डी सत्ताईस नवंबर। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।